दोस्तों, जैसा कि आप सभी उम्मीद लगाए हुए बैठे थे कि टैक्स रिटर्न फाइल करने की डेट बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, और यदि बढ़ेगी तो कितनी बढ़ेगी, और जिन लोगों ने अभी तक रिटर्न फाइल नहीं की है उनके लिए बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। उनके लिए गवर्नमेंट ने एक और मौका दिया है और वो अपनी रिटर्न को अभी भी फाइल कर सकते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैंने यहाँ पर प्रेस रिलीज़ 30 दिसंबर जो कि आज का ही है वो खोला हुआ है। तो यहाँ पर हम सेकंड पेज पर आएंगे तो इसमें हमको देखने को मिलेगा कि जिन लोगों की income tax return assessment year 2020-21 वाली थी और जिनको ऑडिट करवाना कंपलसरी था, उनके लिए ये डेट 31 जनवरी 2021 थी, जो कि एक्सटेंड होकर 15 फरवरी 2021 कर दी गई है। इसके अलावा जो नॉर्मल टैक्स पेयर्स थे उनके लिए लास्ट डेट 31 दिसंबर 2020 थी, वो भी एक्सटेंड करके 10 जनवरी 2021 कर दी गई है। तो आप यहाँ पर अच्छी तरह समझ गए होंगे कि नॉर्मल टैक्स पेयर्स के लिए 10 जनवरी 2021 कर दी गई है, जो कि हमको केवल 10 दिन और मिले हैं। इस पीरियड के दौरान आप जल्दी से जल्दी अपनी ITR रिटर्न फाइल कर लीजिए। इसके अलावा जिन टैक्स पेयर्स को ऑडिट रिपोर्ट सबमिट करनी होती है उनके लिए 15 फरवरी 2021 लास्ट डेट है। तो आप अपनी ऑडिट रिपोर्ट को 15 जनवरी 2021 तक सबमिट कर सकते हैं। इसके अलावा जब 6 नंबर पॉइंट पर आएंगे, the government has also extended the due date of furnishing of annual return under section 44 central goods and service tax. जो जीएसटी की एनुअल रिटर्न 9 या 9C है उसकी डेट भी यहाँ पर 31 दिसंबर से बढ़ाकर 28 फरवरी 2021 कर दी गई है। तो आपको जीएसटी के एनुअल रिटर्न फाइल करने के लिए 2 महीने का टाइम और मिल गया है। इस पीरियड के दौरान आप भी जल्दी से जल्दी अपने रिटर्न को फाइल कर लीजिए। उम्मीद करता हूँ कि आप इन डेट्स के बारे में अच्छी तरह समझ गए होंगे। यदि आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए ताकि ये इन्फॉर्मेशन सब तक पहुंच सके। धन्यवाद।